Hello दोस्तों, कैसे हो आप? मैं आ गया हूँ और एक नए वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है क्योंकि BGMI के अंदर हमें फिर से एक नई कैरेक्टर वाउचर की इवेंट देखने को मिलने वाली है और उस इवेंट के अंदर हमें फ्री में कैरेक्टर वाउचर्स, कैरेक्टर शार्ट्स और कैरेक्टर एक्सपीरियंस कार्ड मिलने वाले हैं। तो आपको मैं सब कुछ डिटेल में दिखाऊंगा, तो आप बस इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहे, कुछ भी स्किप मत करें। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल नोटिफिकेशन भी ऑल पर सेट कर दे और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। तो फिलहाल में BGMI के अंदर Anna joins the battle event चल रही है और ये इवेंट 17 दिसंबर को खत्म होने वाली है। तो इस इवेंट के बाद भी हमें और एक नई इवेंट देखने को मिलने वाली है और उसके अंदर हमें फ्री कैरेक्टर वाउचर्स मिलने वाले हैं। तो जिन भी लोगों ने अभी तक कैरेक्टर को नहीं परचेज किया है तो यार आप मत परचेज करो, वो इवेंट आने दो, फिर उसके बाद आप परचेज करो। आप फ्री में एंडी या फिर कार्लो कैरेक्टर ले सकते हो। तो अभी वो इवेंट फिलहाल में PUBG mobile के अंदर आज आ चुकी है। तो अभी मैं PUBG mobile के अंदर जाता हूँ। तो ये है मेरा PUBG mobile. तो इसके अंदर आज सुबह ही एना कैरेक्टर की वीक 5 की इवेंट आ गई है। आपको मैं दिखा देता हूँ। इवेंट्स के ऊपर आपको क्लिक करना है, फिर आपको यह एनास गिफ्ट इवेंट दिखाई देगी। तो आप यहाँ लेफ्ट साइड में देख सकते हो वीक 5x5। तो ये free Anna's gift character vouchers की 5वीं वीक है और इससे पहले भी 4 वीक आ चुके हैं। फर्स्ट वीक में हमें 350 कैरेक्टर वाउचर्स मिले थे, फिर सेकेंड वीक में भी हमें 350 कैरेक्टर वाउचर्स मिले थे, फिर उसके बाद जो थर्ड वीक आई थी उसके अंदर 200 मिले थे और उसके पहले भी मतलब 200 मिले थे। और इस इवेंट के अंदर कितने मिल रहे हैं हम देखते हैं। तो टोटल हमें 1100 तो वाउचर फ्री में मिल चुके हैं। तो ये इवेंट आज सुबह ही आई है 13 दिसंबर को और 20 दिसंबर तक चलेगी। तो फर्स्ट मिशन उन्होंने दिया है log in for a total of 1 day। तो एक दिन जब आप लॉग इन करोगे तो हमें 2 कैरेक्टर शार्ट्स मिल रहे हैं। फिर नेक्स्ट मिशन है log in for a total of 2 days। तो 2 दिन जब आप लॉग इन करोगे तो हमें 4 कैरेक्टर शार्ट्स मिलेंगे। फिर नेक्स्ट मिशन है log in for a total of 3 days। तो 3 दिन जब आप लॉग इन करोगे तो टोटल 6 कैरेक्टर शार्ट्स मिलेंगे। फिर नेक्स्ट है log in for a total of 5 days। तो 5 डे लॉग इन करने पर 8 कैरेक्टर शार्ट्स मिलेंगे। फिर नेक्स्ट मिशन है कंप्लीट 1 मैच। तो एक क्लासिक मैच कंप्लीट करने पर 2 कैरेक्टर एक्सपीरियंस मिलेंगे। फिर नेक्स्ट मिशन है कंप्लीट 3 मैचेस। तो 3 मैचेस कंप्लीट करने पर 5 कैरेक्टर एक्सपीरियंस मिलेंगे। फिर नेक्स्ट है कंप्लीट 10 मैचेस, तो फिर 10 कैरेक्टर एक्सपीरियंस मिलेंगे। तो यार ये स्टार्टिंग में इन्होंने वाउचर तो नहीं दिए हैं पर अभी वाउचर दिखाई दे रहे हैं, आप देख सकते हो। तो नेक्स्ट मिशन है spend a total of 60 minutes in the game। तो 60 मिनट गेम के अंदर स्पेंड करने पर हमें 10 कैरेक्टर वाउचर्स मिलेंगे।
फिर नेक्स्ट मिशन है spend a total of 200 minutes in the game, तो 200 मिनट स्पेंड करने हैं गेम के अंदर, तो फिर 30 कैरेक्टर वाउचर्स मिलेंगे। और फिर नेक्स्ट मिशन है डिफीट 12 एनिमीज, तो 12 एनिमीज आपको मारने हैं क्लासिक मैचेस के अंदर, तो फिर 30 कैरेक्टर वाउचर्स मिलेंगे। फिर नेक्स्ट मिशन है finish 3 times in the top 10, तो 3 बार टॉप 10 आना है तो 20 कैरेक्टर वाउचर्स मिलेंगे। और एक मिशन है finish 2 times in the top 5, तो 2 टाइम आना है टॉप 5 में, तो 5 कैरेक्टर एक्सपीरियंस मिलेंगे। फिर एक मिशन है ऐड 1 फ्रेंड, तो उसके 10 कैरेक्टर वाउचर्स मिलेंगे। फिर एक मिशन है चैट विथ 1 फ्रेंड, तो एक दोस्त के साथ आपको चैट करना है तो 2 कैरेक्टर एक्सपीरियंस मिलेंगे। और लास्ट मिशन है complete 1 matches while in a group with friends, तो आपके दोस्तों के साथ एक मैच कंप्लीट करनी है तो उसके आपको 4 एक्सपीरियंस मिलेंगे। तो अभी हम देखते हैं कि टोटल हमें कितने कैरेक्टर वाउचर्स मिलने वाले इस वीक 5 के इवेंट से। तो ये है 10 और ये 30, 40 और 30, 70 और 20, 90 और ये 10, 100। तो टोटल दोस्तों हमें 100 कैरेक्टर वाउचर्स मिलने वाले हैं। और पिछले वीक से हमें 1100 मिले थे, तो टोटल हमें 1200 कैरेक्टर वाउचर्स मिलेंगे। और कैरेक्टर शार्ड्स यहाँ से तो टोटल 20 कैरेक्टर शार्ड्स मिलने वाले हैं, मैंने ये गिन लिए हैं। और देखते हैं कैरेक्टर एक्सपीरियंस कितने मिलने वाला है। तो ये 2 और ये 5, 7 और 10, 17 और यहाँ से 5 मतलब 22, 22 और 2, 24 और 4, 28। तो टोटल 28 कैरेक्टर एक्सपीरियंस मिलेगा। और ये इंटू 200 है, तो आप गिनती लगा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस बढ़ जाएगा कैरेक्टर का। तो सेम ऐसी इवेंट हमें BGMI को देखने को मिलने वाली है, तो वो हमें कब देखने को मिलने वाली है अभी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो अभी हम आ गए हैं BGMI के अंदर। तो BGMI के अंदर एना की ये इवेंट चल रही है, तो इसकी एंड डेट क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो एना जॉइंस the battle, तो इसकी एंड डेट है 17/12। तो हमें 17/12 को ही वो इवेंट देखने को मिलेगी और उसके अंदर हमें 100 कैरेक्टर वाउचर्स और बाकी के कैरेक्टर शार्ट्स और कैरेक्टर एक्सपीरियंस मिलने वाले हैं। तो BGMI के अंदर Anna joins the battle week 5 हमें 17 दिसंबर को देखने को मिलने वाली है। तो टोटल सारे वीक्स मिलाकर हमें BGMI ने 1200 कैरेक्टर वाउचर्स दिए हैं। तो उन 1200 कैरेक्टर वाउचर से आप फ्री में कार्लो या फिर एंडी कैरेक्टर ले सकते हो, या फिर आपको 2 कैरेक्टर परचेस करने हैं तो फिर आप एना ले सकते हो और सारा, क्योंकि उन दोनों की प्राइस 600 कैरेक्टर वाउचर या फिर यूसी है, तो आप सारा और एना बड़े आसानी से फ्री में कलेक्ट कर सकते हो। या फिर अगर आपको एक ही कैरेक्टर लेना हो तो फिर आप एंडी ले लो या फिर कार्लो ले लो, जिनकी प्राइस 1200 कैरेक्टर वाउचर है या फिर 1200 यूसी, तो आपके ऊपर है। अगर आपने अभी तक कैरेक्टर नहीं लिया है तो आप रुक जाओ, वो इवेंट आने दो, फिर उसके बाद परचेस करना। मैं भी वो इवेंट आने के बाद ही परचेस करूंगा। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, मिलता हूं मैं आपको अगली वीडियो में। Till then see you, bye bye, thanks for watching.